Hey future toppers, I hope आप सभी एकदम बढ़िया होंगे। आज हम करने वाले हैं class 12 political science के chapter contemporary centres of power का Rapid Revision. आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और कमेंट में लिखिए dear me I will make you proud one day. और अब चलिए सीधा इस वीडियो को चालू करते हैं। तो इस चैप्टर में हमारा पहला टॉपिक निकल कर आता है यूरोपियन यूनियन। इसमें आपको गोल्डन स्टार्स का एक सर्कल देखने को मिल रहा है। ये आपको बताता है सॉलिडेरिटी मतलब यूनिटी और हार्मनी, जिसे हिंदी में हम सद्भाव बोलते हैं। इसके बाद आपको यहाँ 12 स्टार्स देखने को मिलेंगे। ये 12 स्टार्स का मतलब 12 मेंबर्स नहीं है, ये ट्रेडिशनली एक सिंबल रहा है परफेक्शन का, कंप्लीटनेस का और यूनिटी का। तो अगर क्वेश्चन आता है तो इसे लिखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अब इसके बाद यूरोपियन यूनियन के बारे में भी जान लेते हैं। वर्ल्ड वॉर टू के बाद यूरोप के सामने एक बहुत बड़ा चैलेंज था कि हमें खुद को रीबिल्ड करना चाहिए या फिर जो हमारी पुरानी राइवलरीज चल रही थी उसी तरफ वापस चले जाना चाहिए। और हम सबको मालूम है कि इन्हें यूनिटी का काम करा और आज हमें यूरोपियन यूनियन देखने को मिलता है। फिर हुआ ये, वर्ल्ड वॉर टू के बाद हम सबको मालूम है कोल्ड वॉर स्टार्ट हो गई। कोल्ड वॉर ने इनके इंटीग्रेशन के प्रोसेस को और बूस्ट दिया, तो ये जो यूनाइट होने का काम कर रहे थे ना, उसमें और तेजी हमें देखने को मिली। फिर मार्शल प्लान, इसके बारे में आगे अभी हम पढ़ेंगे। यूएस ने फाइनेंशियल एड इन्हें प्रोवाइड करी थी। और फिर इसके बाद organisation for European economic cooperation हमें देखने को मिला, एस्टेब्लिश हुआ 1948 में। फिर काउंसिल ऑफ यूरोप एस्टेब्लिश हुआ 1949 में, ये डेट्स इंपॉर्टेंट हैं। यूरोपियन इकोनॉमिक कम्युनिटी 1957 में और फाइनली यूरोपियन यूनियन हमारा एस्टेब्लिश हुआ 1992 में, ये डेट्स याद रखिएगा। और फिर इसके बाद हमें एक फाउंडेशन देखने को मिला common foreign and security policy के लिए, cooperation on justice and home affairs के लिए और क्रिएशन ऑफ सिंगल करेंसी के लिए। मतलब ये बातें करी जा रही थी कि कैसे हमें सबको यूनाइट करना है, कैसे हमें एक सिंगल करेंसी फॉर्म करना है, साथ में मिलकर काम करना है। आगे अभी इसके बारे में हम बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। तो अगर यूरोपियन यूनियन का क्वेश्चन आता है तो ये आंसर आपको लिखना पड़ेगा। अब इसके बाद मार्शल प्लान हमें अक्सर एमसीक्यूज में टू मार्क क्वेश्चन में देखने को मिल जाता है। अभी थोड़ी देर पहले ही हमने पढ़ा कि यूरोपियन इंटीग्रेशन को एक बूस्ट मिल गया था कोल्ड वॉर के पीरियड में। इस समय अमेरिका ने बहुत मैसिव लेवल पर फाइनेंशियल एड करा था यूरोप के इकोनॉमी को रिवाइव करने के लिए, और ये किसके अंडर हुआ था? मार्शल प्लान के अंडर। फिर इसके बाद अगर हम यूरोपियन यूनियन की बात करते हैं एज अ पॉलिटिकल यूनियन, तो आजकल ये बहुत ज़्यादा नेशन स्टेट की तरह बिहेव कर रहा है, मतलब सिर्फ एक ऑर्गेनाइजेशन नहीं है अब ये। तो इसके पास खुद का फ्लैग है, एंथम है, फाउंडिंग डेट है, करेंसी है, लेकिन यूरोपियन यूनियन अभी तक खुद का एक कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बना पाया है, फेल कर चुका है इसमें। फिर इसके बाद अगर हम यूरोपियन यूनियन के इन्फ्लुएंस की बात करते हैं तो अक्सर सिक्स मार्क्स में क्वेश्चन हमें देखने को मिलता है। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है तो हमें पॉलिटिकल डिप्लोमेटिक इन्फ्लुएंस भी देखने को मिलता है, इकोनॉमिक भी देखने को मिलता है और मिलिट्री इन्फ्लुएंस भी देखने को मिलता है। तीनों की हम बात करते हैं, लेकिन इससे पहले हम वीडियो में आगे बढ़ें, प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए और कोई भी एक छोटा सा कमेंट कर दीजिए जिससे यूट्यूब को मालूम चले कि वीडियो में दम है और ये वीडियो आगे पुश हो। वैसे ही अंडररेटेड चैनल है, अगर आप सपोर्ट नहीं करेंगे तो हम ग्रो नहीं कर पाएंगे। तो अगर सबसे पहले हम इकोनॉमिक स्फीयर में इन्फ्लुएंस की बात करते हैं तो अभी 2024 में जो जीडीपी प्रोजेक्ट करी जा रही है यूरोपियन यूनियन की, वो 19.35 ट्रिलियन डॉलर है। अगर हम यूरो जो यहाँ की करेंसी है उसकी बात करते हैं तो ये यूएस के डॉलर को भी चैलेंज करती है। शेयर ऑफ ट्रेड की बात करते हैं तो यूरोपियन यूनियन का जो शेयर ऑफ ट्रेड है वो यूएसए से भी ज्यादा है, उससे ज्यादा इनकी वैल्यू है जब हम ट्रेड की बात करते हैं। फिर अगर हम इनके इकोनॉमिक इन्फ्लुएंस की बात करते हैं तो अपने नेबर्स को तो ये इन्फ्लुएंस करते ही करते हैं, साथ में ये एक्सटेंड करता है अफ्रीका और एशिया तक, बहुत बड़ी बात है। और इंटरनेशनल बॉडीज जैसे कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन हो गया, यहां पर भी इसका हमें एक सिग्निफिकेंट रोल देखने को मिल जाता है। ये बहुत ज्यादा इन ऑर्गेनाइजेशंस को इन्फ्लुएंस करता है। फिर अगर हम पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस की बात करते हैं तो फ्रांस जो कि यूरोपियन यूनियन का मेंबर है, उसके पास परमानेंट सीट है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में। बहुत सारे नॉन परमानेंट मेंबर्स भी देखने को मिल जाते हैं सिक्योरिटी काउंसिल में। इसके बाद यूएस की जो पॉलिसीज हैं उसे भी यूरोपियन यूनियन इन्फ्लुएंस करता है, मतलब सोच लीजिए इसका कितना दबदबा है। फिर ये इतना ज्यादा ना मिलिट्री फोर्स पर विश्वास नहीं करता, इसके बदले ये डिप्लोमेसी, इकोनॉमिक इन्वेस्टमेंट और नेगोशिएशन पर विश्वास करता है। और इसी की दम पर इसने चाइना के साथ बहुत ही इफेक्टिव डायलॉग करें, किन पर? ह्यूमन राइट्स पर और एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन पर। फिर इसके बाद आखिरी में मिलिट्री इन्फ्लुएंस की बात करते हैं तो European Union has world second largest combined armed forces, second only to US. किस चीज में? डिफेंस स्पेंडिंग में, मतलब इतना खर्चा इन लोग करते हैं, सिर्फ यूएसए से पीछे हैं। फ्रांस जो कि यूरोपियन यूनियन का मेंबर है उसके पास अराउंड 335 न्यूक्लियर वॉरहेड्स हैं, तो समझ लीजिए न्यूक्लियर वेपन की भी अगर हम बात करते हैं तो ये किसी से पीछे नहीं है। फिर ये सेकेंड लार्जेस्ट सोर्स है किस चीज का? स्पेस एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का पूरे ग्लोबल उसमें। अब इसके बाद हम यूरोपियन यूनियन की शॉर्ट कमिंग्स भी देख लेते हैं as a supra national organisation. Supra national का मतलब होता है जिसका इन्फ्लुएंस किसी एक कंट्री या एक नेशन में नहीं होता है, उसके बाहर भी जाता है। तो यूरोपियन यूनियन में तो कितने सारे मेंबर्स हमें देखने को मिल जाते हैं। पहला निकल कर आता है ब्रिटेन के जो प्राइम मिनिस्टर थे टोनी ब्लेयर, इनने यूएसए को सपोर्ट करा था जब यूएसए ने इराक को इन्वेड करा था, लेकिन जर्मनी और फ्रांस ने इस चीज को अपोज करा था। मतलब ये सब एक ही ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर हैं, लेकिन सबके एक्शन कितने डिफरेंट थे। सेकेंड नंबर पर यूरोपियन यूनियन के बहुत सारे नए मेंबर थे जिन्होंने किसे ज्वाइन करा था? Coalition of the willing. ये क्या हुआ, जब यूएसए ने इराक को इन्वेड करा था ना, ये बोल के कि उनके पास वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन है, तो एक टेम्पररी इंटरनेशनल लेवल पर ग्रुप देखने को मिल गया था जिसे हम कोलिजन ऑफ द विलिंग बोलते थे, तो उन्हें ज्वाइन कर लिया था। तीसरे नंबर पर यूरो स्केप्टिसिज्म, मतलब लोगों के अंदर एक फियर और डाउट देखने को मिल जाता है यूरोप के बहुत सारे रीजन में, उसके पार्ट्स में, कि ये जो यूरोपियन यूनियन का इंटीग्रेशन हो रहा है, हम सब यूनाइट कर रहे हैं, सेम चीजें फॉलो कर रहे हैं, ये सही भी है या नहीं है। तो लोगों के अंदर हमें डाउट, फियर देखने को मिल जाता है, यूरो स्केप्टिसिज्म देखने को मिल जाता है। इसके बाद मार्गरेट थैचर जो यूके के प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने यूके को यूरोपियन मार्केट से बाहर रखा हुआ था। और फिर इसके बाद आखिरी में डेनमार्क, स्वीडन दोनों ने मास्ट्रिक्ट ट्रीटी, मतलब वो ट्रीटी जिसको साइन करने के बाद ही यूरोपियन यूनियन एस्टेब्लिश हुआ था, और यूरो जो यहाँ का एक कॉमन करेंसी हमें देखने को मिलता है, इन दोनों चीजों का विरोध करा था, इन्हें रजिस्ट करा था। इसके बाद अगला टॉपिक निकल कर आता है आसियान। इसमें जो ये हमें टेन स्टॉक्स ऑफ पैडी देखने को मिल जाते हैं, इनका मतलब है टेन कंट्रीज जो मेंबर्स हैं आसियान की, ये एक दूसरे से बंधी हुई हैं फ्रेंडशिप और सॉलिडेरिटी के उसमें। याद रखना जो ये सर्कल है वो क्या बताता है, क्या सिंबलाइज करता है, यूनिटी। तो अगर हम आसियान की बात करते हैं तो इसका फुल फॉर्म है association of South East Asian Nations. याद रखिएगा 1967 में एस्टेब्लिश हुआ था। उस समय फाइव कंट्रीज थी जिसकी मेंबर थी, Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand, इन्होंने मिलकर आसियान को बनाया था। इसे आप सिंपैथी से याद कर सकते हैं, S I M P T. ASEAN जब एस्टेब्लिश हुआ था तो क्या साइन करके हुआ था, बैंकॉक डिक्लेरेशन। याद रखिएगा आज के समय में इसकी टोटल स्ट्रेंथ टेन है, मतलब टोटल में टेन मेंबर्स हमें देखने को मिलते हैं। इन टेन मेंबर्स को याद करने का तरीका बहुत सिंपल है, निमोनिक याद कर लीजिए, टीवी क्लिप ऑफ एमबीबीएस, तो ये सारे नाम आपको याद हो जाएंगे। फिर इसके बाद आसियान के ऑब्जेक्टिव्स, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टू मार्क्स में आ जाता है। प्राइमरी ऑब्जेक्टिव निकल कर आता है कि इन्हें अपनी इकोनॉमिक ग्रोथ को एक्सेलरेट करना है और इसके थ्रू इन्हें सोशल प्रोग्रेस भी करना है और कल्चरल डेवलपमेंट भी करना है। और फिर इसके बाद सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव निकल कर आता है, इन्हें प्रमोट करना है रीजनल पीस और स्टेबिलिटी। ये किस पर बेस्ड है, रूल ऑफ लॉ पर और जो यूनाइटेड नेशन का चार्टर है उसके प्रिंसिपल्स पर। मतलब इन लोग सारे रूल्स रेगुलेशन फॉलो करते हैं, गलत काम करने की कोशिश बिल्कुल भी नहीं करते हैं। ये इनके ऑब्जेक्टिव्स निकल कर आते हैं। फिर इसके बाद एक और पॉइंट आता है कि आसियान वे का मतलब क्या होता है। तो एक फॉर्म ऑफ इंटरेक्शन है जो कि इनफॉर्मल होता है, मतलब बिल्कुल भी फॉर्मेलिटी नहीं होती है, नॉन कन्फ्रंटेशनिस्ट होता है, मतलब लड़ाई वगैरह नहीं होती है, आराम से बात करिए, आइए इनफॉर्मल वे में बात करिए, और कोऑपरेटिव रहता है। अब इसके बाद आसियान के तीन पिलर्स जानना जरूरी है, ASEAN security community, ASEAN economic community, ASEAN socio cultural community. अगर हम आसियान की सिक्योरिटी कम्युनिटी की बात करते हैं तो जो इनकी सिक्योरिटी कम्युनिटी है प्रिवेंट करती है कि जो भी टेरिटोरियल डिस्प्यूट है ना वो ज्यादा ना बढ़े। इसके बाद 2003 तक हमें देखने को मिला आसियान में बहुत सारे अग्रीमेंट्स हुए, जिसके बाद भाई peace, neutrality, cooperation, non interference, respect for national differences and sovereign right, इनको लेकर यहाँ पर हमें सही चीजें देखने को मिली। ये सारी चीजें इंश्योर्ड थी, मतलब शांति भी रहेगी, न्यूट्रल रहेंगे, कोऑपरेट करेंगे, एक दूसरे के डिफरेंसेस को समझेंगे एक्सेट्रा। फिर हमें आसियान रीजनल फोरम भी देखने को मिला। कब एस्टेब्लिश हुआ? 1994 में। ये क्या कोऑर्डिनेट करता है? सिक्योरिटी और फॉरेन पॉलिसी, तो याद रखिएगा। फिर इसके बाद हम बात करें अगर आसियान के इकोनॉमिक कम्युनिटी की, तो इसके ऑब्जेक्टिव क्या हैं? इन्हें एक कॉमन मार्केट और प्रोडक्शन बेस क्रिएट करना है आसियान स्टेट्स के लिए। सेकंड नंबर पर जो सोशल इकोनॉमिक डेवलपमेंट है इस रीजन का, उसमें एड करना है, उसे आगे बढ़ाना है।
तीसरे नंबर पर इनका जो आसियान डिस्प्यूट सेटलमेंट मैकेनिज्म है, मतलब जिस तरीके से इन लोग डिस्प्यूट्स वगैरह को सेटल करते हैं उसे इन्हें इंप्रूव करना है। ये चाहते हैं कि ये फ्री ट्रेड एरियाज क्रिएट करें जिससे इन्वेस्टमेंट हो सके, लेबर एंड सर्विसेज वगैरह हमें देखने को मिले सही से। तो ये सारी चीज़ें इंप्रूव करना चाहते हैं। फिर अगर हम आसियान और इंडिया के रिलेशन की बात करते हैं तो कोल्ड वॉर के समय इंडिया ने यहाँ पर इतना ध्यान नहीं दिया था, लेकिन रिसेंटली इंडिया ने ध्यान दिया है। हमने ट्रेड अग्रीमेंट साइन करे हैं मलेशिया, सिंगापुर और थाईलैंड के साथ, जो इसी आसियान के मेंबर हैं। साथ में इंडियन आसियान हमें फ्री ट्रेड अग्रीमेंट देखने को मिला जो इफेक्ट में आया 2010 में। अब इसके बाद हमारा अगला टॉपिक निकल कर आता है चाइना। चाइना के बारे में भी पढ़ लेते हैं। अब अगर हम चाइना की बात करते हैं तो फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी है, प्रोजेक्ट करा जा रहा है कि 2040 तक यूएसए को ओवरटेक करके दुनिया की सबसे बड़ी इकोनॉमी ये बन जाएगा China. People's Republic of China कब एस्टेब्लिश हुआ? 1949 में, याद रखिएगा। इनकी जो इकोनॉमी है वो सोवियत मॉडल को फॉलो करती है। इसके बारे में the end of bipolarity chapter में हमने पढ़ा हुआ है। उसकी अगर Rapid Revision वाली वीडियो आपने नहीं देखी है तो ऊपर आई बटन में आपके लिए मैं डाल दूंगा। अब कुछ चाइना के पॉजिटिव पॉइंट्स हम देख लेते हैं। भाई बहुत ही स्ट्रॉन्ग इकोनॉमी है, पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, सेकंड नंबर पर आती है, इंडिया की नंबर वन पर है। इसके बाद लैंड मास बहुत ज़्यादा है, रिसोर्सेज देखने को मिल जाती हैं, रीजनल लोकेशन बहुत ही सॉलिड है, तो लोकेशन का ये फ़ायदा उठाता है चाइना। इसका पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस पूरे वर्ल्ड में हमें देखने को मिल जाता है। भाई परमानेंट मेंबर है यूएनएससी का, तो उसका भी इसको बहुत फ़ायदा मिलता है। और यहाँ पर हमें देखने को मिलता है employment and social welfare for all. अब ये हम बात कर रहे हैं पुराने चाइना की। धीरे-धीरे जब आगे बढ़ेंगे तो चाइना में भी थोड़ी-थोड़ी दिक्कतें हमें देखने को मिली, उसकी भी हम बात करेंगे। अब पॉजिटिव के बाद अगर चाइना के नेगेटिव पॉइंट्स की बात करते हैं तो भाई इकोनॉमी इनकी five to six percent grow कर रही थी, लेकिन इनकी जो पॉपुलेशन ग्रोथ थी वो दो से तीन परसेंट थी। तो भाई जब पॉपुलेशन इतनी तेजी से बढ़ेगी तो इतनी सी ग्रोथ से कुछ भी नहीं कर सकते, दिक्कत वाली बात है। फिर इनका जो एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन था ना वो इनसफिशियंट था, वो इतना सरप्लस नहीं दे पा रहा था जिससे वो प्रॉफिट कमा के इंडस्ट्रीज वगैरह में लगा पाए, तो ये दिक्कत हमें देखने को मिली। इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन भी इनका बहुत कम था, बहुत ही मिनिमल इंटरनेशनल ट्रेड हमें स्टार्टिंग में देखने को मिलती थी, बाहर से इनका इतना लिंक ही नहीं था। और उसके बाद जो पर कैपिटा इनकम है वो भी इनकी बहुत कम थी। लेकिन फिर इसके बाद चाइना ने कुछ रिफॉर्म्स करे और इसके बाद चाइना की काया पलट हो गई। सबसे पहले 1970s में हमें क्या देखने को मिला, मेजर पॉलिसी डिसीजंस हुए। 72 में इनने क्या करा, यूएस के साथ अपने रिलेशन बनाए। पहले इन लोग पूरी दुनिया से बात ही नहीं करते थे, ये देखने को मिला। फिर 73 में चार मॉडर्नाइजेशन देखने को मिले, जिससे आप निमोनिक मासी से याद कर सकते हैं, military, agriculture, science and technology और इंडस्ट्री। चाहे तो मस्ती भी याद कर सकते हैं, पर साइंस और टेक्नोलॉजी को साथ में लिखना, नहीं तो मासी याद कर लीजिए। और 1978 में डेंग शाओपिंग जो यहाँ के लीडर थे, उन्होंने अनाउंस करा ओपन डोर पॉलिसी। आप भी आइए, आप भी आइए, अब हम पूरी दुनिया से लिंक बना रहे हैं, ट्रेड वगैरह करेंगे, थोड़ा रिलेशन डेवलप करेंगे। ये बातें अब हमें चाइना में देखने को मिल रही थी। तो चाइना के रिफॉर्म्स के बारे में अगर और बात हम करते हैं तो इन्होंने शॉक थेरेपी को फॉलो नहीं करा जो हमें यूएसएसआर के बाद देखने को मिली थी। सबसे पहले इन्हें एग्रीकल्चर का प्राइवेटाइजेशन करा 1982 में। ये सोवियत मॉडल को फॉलो करते थे तो इनकी प्रॉब्लम्स और उनकी प्रॉब्लम्स बहुत सिमिलर थी, लेकिन इन्होंने अच्छे से डील करा। फिर इंडस्ट्री का प्राइवेटाइजेशन इन्हें 1998 में करा, मतलब यूएसएसआर के बाद जो कंट्रीज थी उनके से हड़बड़ाए नहीं इन लोग, इनने आराम से काम करा और इनने ट्रेड बैरियर्स को एलिमिनेट करा सिर्फ और सिर्फ एसईजी में, मतलब स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स में। कुछ जोन्स बना दिए थे, उन्हीं जोन्स में ट्रेड हो सकता था, फॉरेन कंट्रीज इन्वेस्ट कर सकती थी, अपनी कंपनीज ओपन कर सकती थी। पूरे चाइना को ओपन नहीं करा, इनने सिर्फ कुछ एरियाज बना दिए थे, तो बहुत दिमाग लगा के इन्होंने अपना काम करा था। अब न्यू पॉलिसीज के बाद क्या हुआ भाई, एग्रीकल्चर का प्राइवेटाइजेशन हुआ तो एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन एकदम से बढ़ गया, रूरल इनकम बढ़ गई। अब रूरल इनकम बढ़ी तो लोगों की पर्सनल सेविंग्स भी बढ़ी, उससे क्या हुआ, रूरल इंडस्ट्री का ग्रोथ हमें देखने को मिला। फिर इसके बाद इंडस्ट्री और एग्रीकल्चर दोनों की अगर हम बात करते हैं तो दोनों सेक्टर में हमें फास्टर ग्रोथ रेट देखने को मिली। फिर न्यू ट्रेडिंग लॉज इन्होंने बनाए, क्रिएशन करा स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स का, जैसा मैंने आपको बताया, तो फॉरेन ट्रेड भी बढ़ गई। इसके बाद ये एक बहुत इंपॉर्टेंट डेस्टिनेशन बन गई फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की पूरे वर्ल्ड में। मतलब बाहर की कंपनीज चाह रही थी कि वो चाइना में आकर इन्वेस्ट करें जिससे उन्हें भी प्रॉफिट मिले। अब बाहर की कंपनीज ने चाइना में दिलचस्पी दिखाई तो इसके कारण इनके पास बहुत सारे फॉरेन और एक्सचेंज रिजर्व्स आ गए, तो अब ये बड़ी-बड़ी इन्वेस्टमेंट बाहर भी कर पा रहे थे। और इसके बाद 2001 में चाइना ने भी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन कर लिया और सबके साथ अपने रिलेशन को स्ट्रॉन्ग करने लग गया। लेकिन इन रिफॉर्म्स के कुछ ड्रॉबैक्स भी थे। पहला एक्सट्रीम अनएम्प्लॉयमेंट। पहले अनएम्प्लॉयमेंट जैसी चीजें बहुत रेयर थी, अब अराउंड 100 मिलियन पीपल हैं जो जॉब की तलाश में। फीमेल वर्किंग कंडीशन तो इतनी खराब है जितनी इंडस्ट्रियल एज में हुआ करती थी। फिर वही इन्वायरमेंट डिग्रेड हो रहा है, करप्शन बहुत बढ़ रहा है और इकोनॉमिक डिस्पैरिटीज, अमीर अमीर हो गए, गरीब गरीब हो गए। अब इसके बाद अगर हम इंडिया चाइना रिलेशंस की बात करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इससे पहले वेस्टर्न इंपीरियलिज्म आया, कॉलोनीज वगैरह बनने लगी, हमें ब्रिटिशर्स ने कैप्चर कर लिया। उससे पहले इंडिया और चाइना दोनों का ना बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस था, हम पावरफुल नेशंस हुआ करते थे। लेकिन ऐसा कभी भी नहीं हुआ कि हमारा इन्फ्लुएंस ओवरलैप कराओ। चाइना ने जहां रूल करा वो अलग एरिया था, इंडिया ने जहां करा वो अलग एरिया था, कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि हम ओवरलैप कर रहे हैं। तो इस चक्कर में क्या हुआ, हम एक दूसरे से ज्यादा फेमिलियर नहीं थे। इसलिए ट्वेंटी सेंचुरी में जब दोनों नेशन ने सोचा कि अब रिलेशन वगैरह सही करते हैं, चीजों को आगे बढ़ाते हैं, ग्रोथ की तरफ आगे बढ़ते हैं, तो हमें अपनी फॉरेन पॉलिसीज बनाने में बहुत दिक्कत हुई क्योंकि हम एक दूसरे को अच्छे से जानते ही नहीं थे। और फिर इसके बाद एक बहुत ही फेमस स्लोगन है जो हमें देखने को मिलता था, हिंदी चीनी भाई भाई, लेकिन ज्यादा दिनों तक ये नहीं टिक पाया। उस समय हमारी दोस्ती का पीरियड था तो ये चलता था, क्योंकि क्या हुआ भाई, चाइना का अग्रेशन हमें देखने को मिला, बहुत सारे बॉर्डर डिस्प्यूट्स हमें देखने को मिले।
टेंशन और बढ़ गई भाई, चाइना ने तिब्बत को कैप्चर कर लिया 1950 में। इसके बाद बहुत सारे बॉर्डर डिस्प्यूट्स थे इंडिया और चाइना की बॉर्डर्स में, वो दिक्कत देने लगे। मेनली अगर हम बात करते हैं तो भाई 1962 में हमें इंडिया चाइना की वॉर भी देखने को मिली। और मेन जो टेरिटोरियल क्लेम्स चाइना करता है वो कौन से हैं? एक हो गया अरुणाचल प्रदेश में और एक हो गया हमारा लद्दाख में जो अक्साई चिन रीजन है। चाइना का कहना है ये हमारा पार्ट है दोनों जगहों पर। तो 1962 में जो हमारी वॉर हुई थी उसके बाद हमारा रिलेशन बहुत खराब हो गया था, बहुत प्रॉब्लम्स हमें देखने को मिल रही थी। लेकिन 1976 से धीरे धीरे हमारी रिलेशन में इंप्रूवमेंट हमें देखने को मिली। 1981 में दोनों कंट्रीज ने टॉक्स इनिशिएट करे कि भाई करके हम बॉर्डर इश्यूज को रिजॉल्व कर लेते हैं, बातचीत हुई। इसके बाद राजीव गांधी ने विजिट करा चाइना को दिसंबर 1988 में और इसके बाद तो फिर बहुत बड़े बड़े चेंजेस हमें देखने को मिले, हमारी चीज़ें इंप्रूव हुई, बायलैटरल रिलेशन हमारे इंप्रूव हुए। दोनों गवर्नमेंट ने ये कोशिश करी है, स्टेप्स लिए हैं कि हम पीस को मेंटेन कर सकें, आपस के रिलेशन अपने आपस में सुधार सकें और जो भी बॉर्डर रिलेटेड डिस्प्यूट्स हैं उनको भी खत्म कर सकें। दोनों कंट्रीज ने अग्रीमेंट साइन करे हुए हैं कि भाई हम कल्चरल एक्सचेंजेस करेंगे, साइंटिफिक टेक्नोलॉजिकल कोऑपरेशन हम करेंगे, ट्रेड करेंगे। चार बॉर्डर पोस्ट भी ओपन कर दी गई कॉमर्स के लिए, ट्रेड वगैरह करने के लिए, तो ये पॉइंट्स हमें देखने को मिलते हैं। फिर अगर हम इंडिया चाइना ट्रेड की बात करते हैं तो 1999 से 30% पर ईयर की रेट से ये ग्रो कर रही है, तो बहुत तेजी से हम ग्रो कर रहे हैं, रिलेशन सुधर रहा है। बायलैटरल ट्रेड हमारा इंक्रीज हो गया आपस में जो हम ट्रेड करते हैं। 1992 में ये 338 मिलियन डॉलर्स था, अब ये 84 बिलियन डॉलर्स हो गया है 2017 में। फिर दोनों कंट्री ने अग्री करा है हम कोऑपरेट करेंगे बहुत सारे एरियाज में, पोटेंशियल कॉन्फ्लिक्ट वाले जो एरियाज हैं जहां पर हमारी लड़ाई हो सकती है। एग्जाम्पल के लिए जब फॉरेन कंट्रीज में हम एनर्जी डील्स में बिड करेंगे, बोली लगाएंगे, तो हम वहां पर कॉन्फ्लिक्ट नहीं करेंगे, आपस में बातचीत कर लेंगे, लड़ाई ना हो जिससे हमारी। फिर अगर हम ग्लोबल लेवल की बात करते हैं तो इंडिया चाइना की बहुत सिमिलर पॉलिसीज हमें देखने को मिल जाती हैं। इंटरनेशनल इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशंस में जब हम देखते हैं, जब वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन हो गया, इन जगहों पर हमारी बहुत ही सिमिलर पॉलिसीज हैं, तो यहाँ पर ज़्यादा लफड़े इसलिए हमारे नहीं होते हैं। फिर इंडिया ने 1998 में न्यूक्लियर टेस्ट करे थे और बोला था हमें चाइना से खतरा है इसलिए हम कर रहे हैं, हम ये सोच रहे हैं कि भाई चाइना हम पर अटैक कर सकता है। उसके बाद भी हमारे रिलेशन में इतनी कोई खराबी नहीं आई। चाइना ने भाई पाकिस्तान के न्यूक्लियर वेपन में डेवलपमेंट में बहुत योगदान दिया, हम सबको मालूम है। फिर चाइना के मिलिट्री टाइज हैं किसके साथ, बांग्लादेश म्यांमार के साथ, मतलब हमारे जो भी दुश्मन है या जिनसे हमें थ्रेट है उनको चाइना सपोर्ट करता है। लेकिन अब हमें देखने को मिल रहा है कि इंडिया चाइना दोनों लीडर्स फ्रिक्वेंटली विजिट करते हैं, तो इससे हमारा थोड़ा सा पॉजिटिव रिलेशनशिप डेवलप हो रहा है। ट्रांसपोर्टेशन, कम्युनिकेशन बढ़ रहा है, हमारे इंटरेस्ट भी थोड़े थोड़े सेम हो रहे हैं, तो कुल मिला के चीज़ें सुधर रही हैं। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनके कारण रिलेशन हमारे खराब रहते हैं, जैसे कि यहाँ पर दिया हुआ है भाई ऑनगोइंग जो बॉर्डर डिस्प्यूट चल रहे हैं, साथ में जो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर देखने को मिल जाता है, चाइना पाकिस्तान को बड़ा सपोर्ट करता है। चाइना ने पाकिस्तान को यूएन में भी सपोर्ट करा। इंडिया बोल रहा है भाई हमें पाकिस्तान के कारण टेररिस्ट अटैक्स देखने को मिलते हैं, वो टेररिज्म को प्रमोट कर रहा है, लेकिन चाइना कभी भी इंडिया का साइड नहीं लेता है, वो पाकिस्तान को ही सपोर्ट करता है और बस इसलिए फिर हमारे रिलेशन बहुत अच्छे नहीं हो पाते हैं। फिर इसके बाद अगर हम जापान की बात करते हैं as an alternative centre of power, तो देखिए सबसे पहले बहुत सारी फेमस ब्रांड्स हैं, सोनी, पैनासोनिक, कैनन एक्सेट्रा, ये सब जापान की हैं और देखिए पूरे वर्ल्ड में ये कितनी फेमस है।
जापान के पास बहुत ही लिमिटेड नेचुरल रिसोर्सेस हैं तो इसे ज्यादातर रॉ मटेरियल इंपोर्ट करना पड़ता है, लेकिन उसके बाद भी देखिए कितना डेवलप्ड ये नेशन है। 1964 में जापान ने organisation for economic cooperation and development को ज्वाइन करा और अगर हम 2017 की बात करते हैं तो जापान थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी है और एशिया का अकेला मेंबर है जी सेवन का। तो देख लीजिए कितनी दम है जापान के पास। फिर इलेवेंथ मोस्ट पॉपुलस नेशन है ग्लोबली अगर हम बात करते हैं, और अकेला नेशन है जिसके ऊपर न्यूक्लियर वेपन को ड्रॉप करा गया था, हम सबको मालूम है, हिरोशिमा और नागासाकी की हम बात कर रहे हैं। यूएन के बजट में सेकंड लार्जेस्ट कंट्रीब्यूटर है, इतने पैसे यूएन को देता है, नियरली 10% जो बजट है वो जापान की तरफ से आता है। सिंस 1951 हमें जापान का यूएसए के साथ एक सिक्योरिटी अलायंस देखने को मिलता है। जो जापान का कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें आर्टिकल 9 सीधे सीधे बोलता है कि कोई भी अगर इंटरनेशनल डिस्प्यूट हो रहा है तो हमें वॉर वगैरह नहीं करना चाहिए, फोर्स का यूज नहीं करना चाहिए। इन्हीं के ऊपर न्यूक्लियर वेपन गिराए गए थे और यही इतनी अच्छी बातें करते हैं। और फिर इसके बाद आखिरी पॉइंट निकल कर आता है कि ये मिलिट्री एक्सपेंडिचर सिर्फ अपना एक परसेंट करता है जीडीपी का, लेकिन उसके बाद भी पूरे वर्ल्ड में ये सेवेंथ लार्जेस्ट है। अब इसके बाद हमारा आखिरी टॉपिक साउथ कोरिया की बात कर लेते हैं। तो जो कोरियन पेनिनसुला है ना, उसको डिवाइड करा गया था नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया में। साउथ कोरिया को हम रिपब्लिक ऑफ कोरिया बोलते हैं, नॉर्थ वाले को democratic people's republic of Korea बोलते हैं। यह हुआ था end of world war two के समय। और कैसे डिवाइड करा गया था? थर्टी एट्थ पैरेलल, मतलब जो लैटिट्यूड वाली लाइन है ना उसकी हम बात कर रहे हैं, वहां से इनकी बॉर्डर हमें देखने को मिलती है। फिर कोरियन वॉर 1950 से 53, कोल्ड वॉर, इन चीजों ने ना इनकी राइवलरी को बहुत ज्यादा बढ़ा दिया। दोनों कोरिया यूएन के मेंबर बन गए। कब बने? 17 सितंबर 1991 को। फिर अगर हम साउथ कोरिया की बात करते हैं, वही हमारा मेन टॉपिक है, तो साउथ कोरिया ना एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पावर एशिया का बनकर आया। बहुत ज्यादा यहां पर हमें रैपिड इकोनॉमिक ग्रोथ देखने को मिला 1960s से 1980s के बीच में, और इसे हम बोलते हैं miracle on the Han river, याद रखिएगा। फिर इसके बाद साउथ कोरिया ने OECD, इसका फुल फॉर्म आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको बताया, इसे ज्वाइन करा 1996 में। इलेवेंथ लार्जेस्ट इकोनॉमी है और टेंथ लार्जेस्ट मिलिट्री एक्सपेंडिचर हमें देखने को मिल जाता है। ये 2017 के डेटा की हम बात कर रहे हैं। फिर इसके बाद 2016 ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट की अगर हम मानते हैं तो साउथ कोरिया की इसमें रैंक थी एटीन्थ, ठीक है, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके पीछे फैक्टर्स क्या थे भाई? इन्होंने बहुत सक्सेसफुल लैंड रिफॉर्म्स करे, रूरल डेवलपमेंट देखने को मिला, ह्यूमन रिसोर्सेज डेवलपमेंट हमें देखने को मिला, और इसके बाद इक्विटेबल इकोनॉमिक ग्रोथ देखने को मिली, तो ज्यादा डिस्पैरिटी वगैरह नहीं थी। और भी एडिशनल कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर्स थे, उनकी भी बात कर लेते हैं, जैसे कि भाई एक्सपोर्ट ओरिएंटेशन, एक्सपोर्ट पर इन लोग बहुत विश्वास रखते हैं, बहुत एक्सपोर्ट करते हैं, इनकी बहुत ही स्ट्रॉन्ग रीडिस्ट्रीब्यूशन पॉलिसीज देखने को मिल जाती हैं, पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट इन्होंने बहुत अच्छे से करा हुआ है, और इनकी गवर्नेंस भी बहुत ज्यादा इफेक्टिव है। साउथ कोरिया की भी बहुत सारी फेमस ब्रांड है, नाम आपने सुना होगा सैमसंग, एलजी एक्सेट्रा, याद रखिएगा। इंडिया और साउथ कोरिया के बीच बहुत सारे अग्रीमेंट्स हमें देखने को मिले हैं, जिससे हमारे कल्चरल टाइज भी बढ़ रहे हैं और हमारा कमर्शियल बिजनेस भी दोनों तरफ से बढ़ रहा है। और इसी के साथ ये वाला चैप्टर हमारा कंप्लीट होता है। I hope आपको इस वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। कमेंट्स में जरूर से बताइएगा, वीडियो को लाइक करिए ऊपर एंड स्क्रीन में इसी Rapid Revision की प्लेलिस्ट में डाल रहा हूँ। बाकी दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे आगे बहुत सारी वीडियोस में। अभी के लिए इतना ही। साइनिंग ऑफ गुरु टेहंगुरिया।